किसी ने क्या खूब कहा है कभी संगहर्ज को ऐसे पढ़कर देखिए संग प्लस हर्ज बस फिर दुनिया बदल जाएगा नमस्कार दोस्तों मेरा डाम प्रेम प्रेकास पांडे है आज अपने चैनल पर एक नई बहत्रेनी प्रेड़ावाय कहानी लेकर करके आया हूं तोस्तो आज की कहानी से जाने की बिना संगहर्ज की जीवन को सुंदर नहीं बनाया जा सकता तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते हैं आज की कहानी जिसका सीर्षक है संगहर्ज का भात राहुल एक समझदार लड़का था लेकिन वह पढ़ाई के मामले में हमेशा मेहनत करने से बचता था एक बार जब उसका पसेंद्धा कप तूट गया तो मा ने उसे बाजार में से खुद जाकर एक अच्छा कप लाने को कहा पहली बार राहुल को इस तरह का कोई काम मिला था वह मन ही मन खुस हो रहा था कि चलो इसी बहाने उसे बाहर जाने को मिलेगा और उतनी देर कोई पढ़ने के लिए नहीं कहेगा वह पास के बाजार में पहुँचा और इधर उधर कप खोजने लगा वह जो भी कप उठाता उसमें कोई न कोई कमी होती कोई कमजोर होता तो किसी की डिजाइन अच्छी नहीं होती काफी खोजने पर भी उसे कोई अच्छा कप नहीं दिखाई दिया और वो मायूस लोटने लगा तब ही उसकी नजर सामने की दुकान में रखे एक लाल रंग के कप से जाटी की उसकी चमक और खुशूरती देख राहुल खुस हो गया और जट से दुकांदार से वो कप हाथ में लेकर देखने लगा कप वाकाई में बहुत अच्छा था उसकी मजबूती, उसकी चमक, उसकी सांदार डिजाइन हर चीज परफेक्ट थी राहुल ने वो कप खरीद लिया और घर चला गए रात को भी वो कप अपने साथ लेकर बिस्तर पर लेड़ गया और देखते देखते उसे नीद आ गई वो गहरी नीद में सोग रहा था कि तभी उसे एक आवाज सुनाई दी राहुल राहुल ने देखा कि वो कब उससे बाते कर रहा है कब बोला मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हें बहुत पसंद हूँ पर क्या तुम जानते हो कि मैं पहले ऐसा नहीं था राहुल बोला नहीं मुझे नहीं पता तुम्हाँ ही वदाओ कि पहले तुम कैसे थे कब बोला एक समय था जब मैं मामूली लाल मिट्टी हुआ करता था फिर एक दिन मेरा मास्टर मुझे अपने साथ ले गए उसने मुझे जमीन पर पटक दिया और मेरे उपर पानी डाल कर अपने हाथों से मुझे मिलाने लगा मैं चिलाया कि अब बस करो लेकिन वो कहता रहा अभी और अभी और मैंने बहुत कश्च सहे जब वो रुगा तो मुझे लगा कि बस अब जो होना था वो हो गया अब मैं पहले से काफी अच्छी इस्थिती में हूँ लेकिन ये क्या उसने मुझे उठा कर एक घुमते हुए चक्के पर फेक दिया वह चक्का इतनी तेजी से नाच रहा था कि मेरा तो सर ही चकरा गया मैं चिलाता रहा अब बस अब बस लेकिन मास्टर कहता अभी और अभी और और वो अपने हाथ और डंडे से मुझे आकार द लेकिन अब मैं खुश था कि चलो इतने कश्च सहकर ही सही अब मैं अपने जीवन में कुछ बन गया हूं वरना उस लाल मिट्टी के रूप में मेरी कोई बैलू नहीं थी लेकिन मैं गलत था अभी तो मैं अभी तो और कश्च सहने बागी थे मास्टर ने मुझे उठा कर आग की भठी में डाल दिया मैंने अपने पूरे जीवन कभी इतनी गर्मी नहीं सही थी लगा मानो मैं वहीं चल कर भस हो जाओगा मैं एक बार फिर चल लाया नहीं नहीं निकालो अब बस करो अब बस करो लेकिन मास्टर फिर यहीं बोला अभी और अभी और और कुछ देर बाद मुझे भठी से निकाल दिया गया अब मैं अपने आपको देखकर हैरान था मैं अरी ताकत कई गुना बढ़ गई थी मेरी मजबूती देखकर मास्टर भी खुश था उन्होंने मुझे फोरन रगने के लिए भेज दिया और मैं अपने इस सांदार रूप में आ गया सचमुच उस दिन मुझे खुद पर इतना गर्भ हो रहा था कि जितना पहले कभी हुआ था हां यह भी सच है कि उससे पहले मैंने कभी इतनी महनत नहीं की थी इतने कस्ट नहीं सहे थी लेकिन आज जब मैं अपने आपको देखता हूं तो मुझे लगता है कि मेरा संगर्स मेरी मेहनत बेकार नहीं गई आज मैं सरोंच उठा कर चल सकता हूं आज मैं कह सकता हूँ कि मैं दुनिया की सबसे अच्छे कपों में से एक हूँ राहुल सारी बातें बड़े ध्यान से सुन रहा था और जैसे ही कप ने अपनी बात पूरी की उसकी आखें खुल गए आज सपने में ही सही राहुल महनत का महत्व समझ गया था उसने मन ही मन निश्चे किया कि अब वो कभी महनत से जी नहीं चुराएगा और अपने टीचर्स और माता पिता के कहे अंसार मन लगा कर पढ़ेगा और कड़ी महनत करेगा तो दोस्तों इस कहानी से हमें कड़ी महनत करने की सीख मिलती है फिर चाहे वो पढ़ाई हो खेल हो या कोई और चीज आपने सुना भी होगा कड़ी महनत का कोई विकल्प नहीं है इसलिए अगर आप अपनी लाइफ में सक्सेस्फुल होना चाहते हैं तो कभी हार्ड वर्क से पीछे मत हटिए याद रखिए जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही सांतार होगा और इसके लिए प्रद्दिन सुबह साड़े पांच बजे एक नई कहानी एक नई उमंग से करें दिन की सुरुआत तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले आसिरबात और भगवान के सहरे के साथ यही कहूँगा काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐसा की उदाहरण बग जाए छोटी सी स्टोरी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए सेर कीजिए अपने स्मित्रों में भी और कमेंट्स जरूर करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई बहतरी इन मोटिवेसल स्टोरी आपको मिलती रहे इस के लिए प्रेस बेल आइकन